Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ Statistics, सांख्यिकी का महत्व। तो KVS PGT के लिए ये आपकी क्लास 4 है। तो Statistics से रिलेटेड सिलेबस में जितना भी, अ, दिया हुआ था तो वो कवर हो चुका है। ये लास्ट टॉपिक है Statistics से रिलेटेड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो quantity expression of economic problem, तो, अ, जो हमारी आर्थिक समस्याएँ होती हैं उनका हम मात्रात्मक अभिव्यक्ति कर सकते हैं किसके थ्रू, Statistics के थ्रू। तो जो Statistics एक इसेंशियल टूल है इकोनॉमिस्ट के लिए जो अंडरस्टैंड, अ, करने में हेल्प करता है जो प्रॉब्लम है इकोनॉमी की, किसके थ्रू, जो क्वांटिटेटिव डाटा है। जैसे एग्जांपल लिया गया है यहाँ पॉवर्टी का, कि इंडिया के अंदर जो भी पॉवर्टी है उसको हम क्वांटिटेटिवली एक्सप्रेस कर सकते हैं। हम यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन सबका एग्जाम्पल ले सकते हैं कि हम इनको किसमें कर सकते हैं, क्वांटिटेटिवली एक्सप्रेस कर सकते हैं, न्यूमरिक फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे इसमें दिया गया कि पॉवर्टी का जो रेशियो इंडिया में, अ, 1973 से 1993 में, कि पहले 73 में 55% था, अब कितना है 36% 93 में। इंटर सेक्टर और इंटर टेम्परल कंपैरिजन हम कर सकते हैं। सेक्टर की बात करें तो हम जब डिफरेंट सेक्टर में जो इकॉनमी के अंदर होता है, जैसे प्राइमरी सेक्टर है, सेकेंडरी सेक्टर है, तो इनके बीच में जब हम कंपैरिजन करते हैं तो वो क्या कहलाता है हमारा इंटर सेक्टरल कंपैरिजन। भाई कितने लोगों को रोजगार मिल रहा है प्राइमरी सेक्टर में, कितने लोग जो है सेकेंडरी सेक्टर में काम करते हैं, तो इस तरीके से। और इंटर टेम्परल कंपैरिजन की बात करें तो यहाँ पे क्या, किसकी बात की जाती है कि, अ, यहाँ पे अगर हम देखें कि जो डिफरेंट प्लान पीरियड्स होते हैं किसमें, रूरल और अर्बन एम्प्लॉयमेंट में, तो यहाँ पे कंपेयर किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा कॉज और इफेक्ट रिलेशनशिप, कारण और प्रभाव, कि भाई के जो कॉज और इफेक्ट होता है रिलेशन, किसी भी जो, अ, डेटा का different different sets of data होते हैं उनका यूज़ किया, किया जाए और फाइंड किया जाए उनके अंदर कि क्या कॉज और इफेक्ट है रिलेशनशिप का, तो ये एनेबल करता है पॉलिसी मेकर को फॉर्मुलेट करने के लिए पॉलिसी जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है उन्हें सॉल्व करने के लिए कि भाई इसके चीज़ के क्या कारण है, भाई इन्फ्लेशन क्यों बढ़ रहा है, ठीक है, आ, और इस पर किस, किस चीज़, किस चीज़ का प्रभाव पड़ रहा है। और इकोनॉमिक प्रॉब्लम, इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम आ गया जिसे हम आर्थिक संतुलन बोलते हैं, तो स्टे-, जो स्टैटिस्टिक डेटा है हेल्प करता है इकोनॉमिस्ट को अंडरस्टैंड करने में, जो कंज्यूमर और प्रोड्यूसर का बिहेवियर है मार्केट के अंदर। जैसे एग्जांपल है कि, कि कैसे जो कंज्यूमर, अ, सॉरी जो प्रोड्यूसर है वो चूज़ करते हैं combination of input to produce the good to maximise their profit, कि ये ना आगतों का इस्तेमाल किया जाए जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रॉफिट है, लाभ है, वो कमा सके। तो ये क्या है हमारा, अ, हेल्प करता है किसका, इकोनॉमिस्ट को ये चीज़ को समझने के लिए। नेक्स्ट है हमारा डेवलपिंग इकोनॉमिक थ्योरी। तो इकोनॉमिक थ्योरी को डेवलप करने में भी ये हेल्प करता है। जैसे, अ, भाई लॉ ऑफ डिमांड है, लॉ ऑफ सप्लाई है, तो वो किसके थ्रू, डेटा के थ्रू ही तो हमें पता लगी कि भाई प्राइस के बढ़ने से डिमांड कम हो जाती है, प्राइस के बढ़ने से सप्लाई बढ़ जाती है, तो डेटा के थ्रू ही तो हमें ये रिलेशन पता लगा।
फोरकास्टिंग, भाई फोरकास्टिंग करने के लिए कि आगे क्या होगा। मान लीजिए ये अनुमान लगाया गया कि भाई इस साल इन्फ्लेशन ज़्यादा है तो नेक्स्ट ईयर भी इतना इन्फ्लेशन हो सकता है, तो वो डेटा के थ्रू ही हमें पता लगता है, या कम हो सकता है, या जीडीपी की ग्रोथ कितनी होगी, भाई इस साल इतनी हुई है तो नेक्स्ट ईयर इतनी हो सकती है या इतने से कम हो सकती है। फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज़ बनाने के लिए तो ये हेल्प करता है यहाँ पे। तो यहाँ पे एग्जांपल अगर देखें तो गवर्नमेंट क्या चाहती है कि फॉर्मुलेट या मॉडिफाई करना चाहती है जो लेबर के लॉज हैं, तो यहाँ पे स्टैटिस्टिकल डाटा का जो उनकी वर्किंग कंडीशन है, उनके वर्किंग आवर्स कितने, मिनिमम वेज रिसीव्ड कितने हो रहे हैं वर्कर्स को, तो वो किसके थ्रू, वो डेटा ही तो आएगा कि भाई कितने उनके वेजेस हैं, भाई कितने उनको पर डे का वेजेस मिल रहा है, फाइव हंड्रेड है, फोर हंड्रेड है, उनके <clears throat> मिनिमम वेज कितने होने चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके उनकी वर्किंग कंडीशन कैसी है, तो ये डेटा जो उन्हें रिसीव होगा तो उससे वह पॉलिसी का क्या कर सकते हैं, फॉर्मुलेट कर सकते हैं, नई नीतियों का निर्माण कर सकते हैं। तो ये था हमारा स्टैटिस्टिक का इंपॉर्टेंस। तो यहाँ हमारा स्टैटिस्टिक का जो टॉपिक है वो ख़त्म होता है। I hope आपको क्लियर हो रहा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.